हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करने वाले Most Important Question chemistry का। भाई ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, ठीक है, वही 2019 में पूछा गया है ये, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले वर्षों के क्वेश्चन ही आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हो क्वेश्चन आपका कह रहा है प्रथम कोटि अपक्रिया के लिए वेग स्थिरांक आपका के equal to two point five four into ten की पावर माइनस थ्री सेकेंड पाया गया। इसकी तीन चौथाई आयु की गणना कीजिए। तीन चौथाई मतलब तीन बटा चार, तीन बटा चार आयु की गणना करनी है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही आसान है, कुछ नहीं इस पर एकदम आसान क्वेश्चन और आपका इस टाइप का क्वेश्चन ही एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि आज हम इसे बहुत ही आसानी से सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन कह क्या रहा है आपका, कह रहा है प्रथम कोटि अपक्रिया। देखो जब भी न्यूमेरिकल कर रहे हो तो सबसे पहले क्या करो, क्वेश्चन को एक एक पॉइंट पढ़ो। कह रहा है प्रथम कोटि अपक्रिया, तो आपको सिंपल ऊपर लिख लेना प्रथम कोटि की अपक्रिया। क्या लिख लेना है, प्रथम कोटि की अपक्रिया, मतलब कि एन बराबर वन, इतना पता चल गया प्रथम कोटि की अपक्रिया तो एन बराबर वन। आप क्या कह रहा है, कह रहा वेग स्थिरांक के का मान ये दिया गया, तो हमने लिख लिया वेग स्थिरांक के का मान ये लिख लिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आता। आप कह रहा है इसकी तीन चौथाई आयु की गणना कीजिए। अब अगर हम लोग बात करें जो प्रथम कोटि की अपक्रिया कह रहा है, तो आपको एक चीज़ तुरंत दिमाग में आना चाहिए, क्वेश्चन बाद में पढ़ो, पहले ये सूत्र जरूर दिमाग में आना चाहिए प्रथम कोटि अपक्रिया का, एक ये वाला और एक ये भी दिमाग में आ जाना चाहिए, टी हाफ इक्वल टू होता है zero point six nine three upon के। ये सूत्र आपको दोनों रटे होने चाहिए, ठीक है। जहाँ प्रथम कोटि अपक्रिया की बात हो, ये और दोनों, दोनों फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। यहाँ तो ये वाला नहीं लगेगा, ये वाला लगेगा, लेकिन दोनों याद होने चाहिए, ठीक है। तो देखो आपको पता चला जब आपका प्रथम कोटि अपक्रिया तो आपको ये वाला फॉर्मूला याद आया, T equal to two point three zero three upon K log base में ten A upon A minus X, ठीक है। आप कह रहा है तीन चौथाई आयु की गणना कीजिए, मतलब तीन बटा चार, ठीक है। तो देखो तीन चौथाई आयु की गणना करने को कह रहा है, मतलब कि टी थ्री बाई फोर का मान पूछ रहा है। आयु मतलब वही आपका अर्धायु जैसे ना, वही आपका टाइम है, ठीक है। आयु एक टाइम कह सकते हो। तो टाइम कितना कह रहा है, तीन बटे चार, मतलब तीन चौथाई आयु की गणना करनी। तो बहुत आसान है। देखो अब आपको अगर इस फॉर्मूले पे बात करें तो आपको यहाँ पे टी थ्री बाई फोर निकालना है। फॉर्मूला पूरा यही रहेगा, बस यहाँ पे टी थ्री बाई फोर कर देना है। तो देख सकते हो टी थ्री बाई फोर का निकालते हैं हम लोग। तो सिंपल करना क्या है यहाँ पे, जैसे ए क्या है यहाँ पे, एक्स क्या है, हमें के का मान तो दिया गया, ए और एक्स की बात आती, ए आपकी जो है प्रारंभिक सांद्रता है और एक्स बाद वाली, ठीक है। तो देखो प्रारंभिक सांद्रता अगर हम लोग कुछ मान लें, माना माना देख सकते हो, हमने माना यहाँ पे प्रारंभिक सांद्रता जो है हंड्रेड, आप यहाँ पे प्रारंभिक सांद्रता को वन भी मान सकते हो। अगर वन मानोगे तो एक्स की वैल्यू जो आएगी वो कितनी आएगी, वन का तीन बटा चार, मतलब एक का तीन बटा चार, एक गुणे तीन बटा चार कर देना है। हमने हंड्रेड इसलिए माना क्योंकि आपका जब उसका कैलकुलेशन करो तो आसानी से हो जाए। देखो जैसे हंड्रेड माना तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, hundred into three by four. अगर यहाँ चार मतलब पहला भाग होता तो केवल एक से गुणा करते, तीन बटा चार, इसलिए तीन बटा चार से गुणा कर दिया। अगर एक मानते आप तो एक गुणा तीन बटा चार करना पड़ता, तो थोड़ा उसमें दिक्कत होती है, ठीक है। इसलिए हमने हंड्रेड माना तो हंड्रेड में तीन बटे चार का गुणा किया तो सेवेंटी फाइव एक्स का मान आ गया, ठीक है। आप भी हंड्रेड ही मानना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है।
तो एक्स की वैल्यू सेवेंटी फाइव आ गई। अब यहाँ से आपको ए माइनस एक्स की वैल्यू निकाल लेनी, तो ए माइनस एक्स, ए का मान हंड्रेड, एक्स का मान सेवेंटी फाइव, तो इससे घटाओगे तो ए का मान आ गया, ए माइनस एक्स का मान आ गया पच्चीस। अब इसी वाले फॉर्मूले पे आपको ए की वैल्यू रख देनी है, ए माइनस एक्स की वैल्यू रख देनी और आंसर आपका आ जाएगा। तो देखो हमने ए की वैल्यू रखी क्योंकि फॉर्मूला हमारा है T three by four equal to two point three zero three upon K log A upon A minus X, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी है हंड्रेड, हंड्रेड रख दिया। ए माइनस एक्स की वैल्यू कितनी ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव रख दिया। आप देखो क्या करना है आपको, सिंपल जब ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड को कैंसिल करोगे तो फोर आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड को कैंसिल करोगे तो कितना आ जाएगा फोर, ठीक है। तो अब आपका देखो आंसर जो आएगा वो कितना आ जाएगा, ठीक है, आपका फोर आया था और फोर को हम लोग टू की पावर टू भी लिख सकते हैं, इसलिए देख सकते हो हमने यहाँ पे टू की पावर टू लिख रखा है, ठीक है, क्योंकि टू की पावर टू फोर ही तो होता है। तो हमने लिखा T three by four equal to two point three zero three upon two point five four into ten की पावर माइनस थ्री लॉग बेस में टेन टू की पावर टू मतलब कि फोर, ठीक है। तो इतना कर दिया। अब देखो बहुत ही आसान होने वाला है, आपको एक फॉर्मूला बस याद रखना है लॉग एम की पावर एन का। लॉग एम की पावर एन का फॉर्मूला होता है एन लॉग एम। क्या फॉर्मूला होता है एन लॉग एम, मतलब जहाँ पे लॉग एम की पावर एन लिखा हो वहाँ आपको N log M, N log M लिख देना है। जैसे देख सकते हो एम की जगह भी टू है, टू और एन की जगह भी टू है, मतलब एम की पावर एन इसे मान लो, तो कितना हो जाएगा एन लॉग एम वाले फॉर्मूले से टू लॉग टू। तो हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगा दिया एन लॉग एम वाला, तो यहाँ पे टू लॉग टू हो गया इसकी जगह, ठीक है। तो ये लॉग वाला फॉर्मूला याद रख लेना, ठीक है। तो two point three zero three upon two point five four into ten के power minus three two log two, ठीक है। अब लॉग टू की वैल्यू होती है, लॉग टू का जो मान होता है वो होता है जीरो पॉइंट तीस दस। ये आपको याद रखनी, हर जगह ज़्यादातर यूज आता है लॉग टू का, तो इसको जरूर याद रख लेना, ठीक है। तो लॉग टू की आपको यहाँ पे वैल्यू रख देनी, ठीक है। लॉग टू की वैल्यू रखी हमने जीरो पॉइंट तीस दस। अब आपको आसानी से सॉल्व कर लेना है, अब तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें कैलकुलेशन ही रह गया। Two point three zero three into two into zero point तीस दस का गुणा करोगे वन पॉइंट थ्री एट सिक्स आ जाएगा। और ये जो टेन की पावर माइनस थ्री ऊपर जाएगा प्लस का टेन की पावर थ्री हो जाएगा, ठीक है। और नीचे टू पॉइंट फाइव फोर, बस कैलकुलेशन कर लेना। आपका जो टी थ्री बाई फोर आएगा वो आएगा पाँच सौ पैंतालीस दशमलव छाछठ सेकेंड, ठीक है। तो यही है आपका तीन बटे चार आयु की गणना, ठीक है। तीन बटे चार आयु हमने निकाल ली है। तो देख सकते हो भाई क्वेश्चन एकदम आसान था, कुछ नहीं था क्वेश्चन पे, लेकिन इंपॉर्टेंट था, एकदम आसानी से हमने लगाया, ठीक है। देख सकते हो तीन चौथाई आयु कह रहा था, इसलिए टी थ्री बाई फोर का मान निकाला, ठीक है। तो भाई वीडियो अच्छा लगा हो यार तो प्लीज़ लाइक भी कर देना। Okay, thanks for watching this video.